Crisis management का क्या मतलब होता है, आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। क्राइसिस का मतलब होता है संकट, और संकट का मतलब होता है जब कोई किसी प्रकार की कोई मुसीबत आती है, यानी कि जैसे मान लीजिए बाढ़ आ जाती है किसी देश में किसी जगह पर, तो वो एक संकट है। या मान लीजिए आर्थिक मंदी आ जाती है तो वो एक प्रकार का जो है वित्तीय संकट है, यानी कि पैसे किसी के पास नहीं है। तो कोई भी ऐसी सिचुएशन होती है जब संकट की स्थिति होती है, क्राइसिस की स्थिति होती है, तो उससे निपटने के लिए जो भी चीज़ें होती हैं, जो भी एक्शंस लिए जाते हैं या जो भी लोग उस चीज़ से निपटने के लिए होते हैं, तो उन सब चीज़ों को Crisis management कहा जाता है। यानी कि किसी भी संकट को हम किस तरीके से मैनेज करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई कंपनी है, वो बड़ा अच्छे से काम कर रही है, पर एकदम से मार्केट गिर जाती है या सेल्स बहुत डाउन हो जाती है, तो वो उस कंपनी के लिए एक संकट का समय हो गया। फिर उसको कैसे मैनेज किया जाएगा, उसको से कैसे निपटा जाना है, तो उसको ही Crisis management कहते हैं। या फिर मान लीजिए किसी देश में या किसी जगह पर बहुत बाढ़ आ जाती है, तो उस बाढ़ से निपटने के लिए जो भी प्रबंधन किया जाता है, जो भी मैनेजमेंट किया जाता है, तो उसको Crisis management कहते हैं। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि कंपनी ने अचानक उत्पाद वापसी से निपटने के लिए एक संकट प्रबंधन योजना लागू की, तो आप कह सकते हैं the company implemented a crisis management plan to handle the sudden product recall. या अगर आप ये कहना चाहें कि आपात स्थिति के दौरान क्षति को कम करने के लिए प्रभावी संकट प्रबंधन आवश्यक है, तो आप कह सकते हैं effective crisis management is essential for minimising damage during emergencies.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।